अगर आप एक प्रीमियम लेवल के soundbar खरीदने का सोच रहे हैं तो मार्केट में आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शन है। ये है Sennheiser का AMBEO Soundbar Plus। ये state-of-the-art AMBEO virtualization technology के साथ में आता है, जो कि बेसिकली 7.1.4 home theater system को रिक्रिएट करता है। और ये जो soundbar है इसमें ही 4 इंचेस के दो Subwoofer भी दिया हुआ है बिल्ट इन। वैसे आपको एक एडिशनल Subwoofer की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर आप ये जो AMBEO Sub के लिए जाएंगे तो जो sound experience है इसका प्लस इसका दोनों माइंड ब्लोइंग होने वाला है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ, इसका सेटअप करते हैं और फिर टेस्टिंग करते हैं। देखते रहिए। ये है AMBEO Soundbar Plus का बॉक्स पैक। ये Dolby ATMOS, DTS:X और MPEG-H audio support के साथ में आता है। तो ये लीजिए, बॉक्स को मैंने खोल दिया है और बॉक्स के अंदर जो प्रोडक्ट है उसे इस प्रकार से पैक किया हुआ है। ये है soundbar, यहाँ पर एक्सेसरीज दिया हुआ है नीचे की तरफ और कुछ इंस्ट्रक्शंस आपको यहाँ पर मिल जाएगा। जो Sennheiser smart control application है उसका QR code यहाँ पे दिया हुआ है और ये जो प्रोडक्ट है ये एप्पल और एंड्रॉयड डिवाइसेस के साथ में कंपैटिबल है। तो मैंने अनबॉक्सिंग कर दिया है। ये देखिए, ये है soundbar, ये है बुकलेट, soundbar का रिमोट ये बॉक्स में दिया हुआ है। ये थोड़ा सा भारी टाइप का है और इसमें बटन सेल बैटरीज हैं। ये देखिए, ये है बटन सेल बैटरी। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग रिमोट है। ये है पावर कॉर्ड और ये HDMI cable भी बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। इसकी जो क्वालिटी है काफ़ी इम्प्रेसिव है, बढ़िया है, यूनिक है। फैब्रिक मटेरियल यूज़ किया गया है आगे की तरफ। इसके ऊपर टच सेंसिटिव बटन्स भी दिया हुआ है। ये जो पार्ट आप यहाँ पर देख रहे हैं ये थोड़ा सा अंदर की तरफ बेंड होता है और फिर इस एंगल में ऊपर की तरफ जाता है। काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन है। टेबल पे ये काफ़ी बढ़िया लगने वाला है, लेकिन अगर आप चाहें तो इसे वॉल माउंट भी कर सकते हैं। नीचे टेक्निकल इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है और ये देखिए Dolby ATMOS, DTS:X, MPEG-H audio, HDMI support के साथ में आता है। ये देखिए, ये है पोर्ट्स और यहाँ पर है सेटअप का button, reset button, RJ45 और यहाँ पर है तीन HDMI ports, optical in port दिया हुआ है, USB port है, ऑक्सिन पोर्ट्स है और पावर के लिए ऑप्शन दिया हुआ है। इस soundbar में तीन फ्रंट फायरिंग ड्राइवर्स है 2 इंचेस के, दो side firing full range drivers है 2 इंचेस के, दो up firing full range drivers है 2 इंचेस के और दो अप फायरिंग Subwoofers है 4 इंचेस के। चलिए जो AMBEO Sub है इसकी भी अनबॉक्सिंग करते हैं। मुझे एक चीज़ जो इसकी काफ़ी बढ़िया लगी वो ये है कि इसकी जो पैकिंग है ये टोटली एनवायरमेंटल फ्रेंडली है। यहाँ पे देखिए पेपर रैपिंग है। तो ये है Subwoofer, वैसे कॉम्पैक्ट सा Subwoofer है लेकिन ये थोड़ा सा भारी है। यह है टॉप व्यू और नीचे से ये ऐसा दिखता है। इसकी जो बॉडी है ये वुड की बनी हुई है, लेकिन जो फिनिशिंग है ये बहुत ही बढ़िया है। यहाँ पर बटन दिया हुआ है, नीचे रबर पैडिंग दिया हुआ है और यहाँ पर आपको जो पावर है उसे कनेक्ट करना है। बॉक्स में ये कुछ बुकलेट्स हैं, ये इंस्ट्रक्शन कार्ड भी है किस प्रकार से आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं।
और ये है पावर कॉर्ड। तो मैंने ये जो सबवूफर है और ये जो soundbar है इसे मेरा जो टीवी है इसके साथ में कनेक्ट कर दिया है। ये जो AMBEO है ये लाइट अप होता है और यहाँ पर ऊपर भी एक एलईडी लाइट है। तो फॉर एग्जांपल अगर आप ब्लूटूथ सेलेक्ट करेंगे तो ये इस प्रकार से इंडिकेशन देता है। स्मार्ट कंट्रोल एप्लीकेशन को आपको स्मार्टफोन पर इंस्टॉल करना है और ये जो एप्लीकेशन है इसे यूज़ करके आप ये जो soundbar है इसे कनेक्ट कर पाएंगे। जो फर्मवेयर अपडेट है वो भी इस एप्लीकेशन के ज़रिए आप कर पाएंगे। ये जो अपडेट है ये मैंने ऑलरेडी कर दिया है। जो प्रोसेस है बहुत ही आसान है और यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़, आपको सिस्टम कैलिब्रेशन करना है। ये बेसिकली आपका जो रूम है इसे एनालाइज करता है और 7.1.4 home theater experience ये रिक्रिएट करता है। तो बेसिकली आपको वैसा ही रिजल्ट मिलता है जैसा कि आपने 7.1.4 चैनल वाले स्पीकर्स को लगाया हुआ है। इस soundbar का सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि सिर्फ soundbar है और Subwoofer है, आपको एडिशनल स्पीकर्स कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। हो सकता है कि आपके जो घर है उसमें वैसा ऑप्शन अवेलेबल ना हो, तो मिनिमल सेटअप के साथ में आपको अमेजिंग home theater experience मिलता है। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आपने जब एक बार कैलिब्रेशन कर दिया उसके बाद में अगर आप अपने रूम को चेंज करते हैं, मान लीजिए आपने नया सोफ़ा ऐड किया हुआ है या फिर कोई फर्नीचर को निकाला हुआ है, अगर आप ऐसा करते हैं तो बेहतर होगा कि आप फिर से कैलिब्रेट करें, रीकैलिब्रेशन करें, ताकि जो सिस्टम है इसे अच्छे तरीके से आइडिया मिल जाए कि कहाँ कहाँ पर नए फर्नीचर्स आपने लगाया हुआ है और उस प्रकार से जो साउंड है उसे भी ये एनहांस करता है। तो इसमें काफ़ी इंटरेस्टिंग टेक्नोलॉजी है। कनेक्टिविटी की अगर बात करें तो इसमें बहुत सारे ऑप्शंस दिया हुआ है। ये Dolby ATMOS और 360 Reality Audio compatible है। इसमें बिल्ट इन ब्लूटूथ भी है और एप्पल एयरप्ले 2 सपोर्ट के साथ में आता है। वॉइस एनहांसमेंट्स भी है और ये एलेक्सा कंपैटिबल है। प्लस ये गूगल होम्स के साथ में भी काम करता है और एप्पल होम किट के साथ में भी ये काम करता है। इसका मैक्सिमम आउटपुट है 400 watt RMS। Firmware update भी मुझे मिला हुआ था। इनफैक्ट soundbar में भी फर्मवेयर अपडेट मिला था, प्लस जो Subwoofer है उसमें भी अपडेट आया हुआ था। इसकी जो साउंड क्वालिटी है इससे मैं वाकई में काफ़ी इंप्रेस्ड हूँ। मैं आपको कुछ डेमो सुनाता हूँ, ध्यान से सुनिए। वैसे अगर आप इस डिवाइस के पास रहेंगे आप एक्चुअली एक्सपीरियंस कर पाएंगे कि इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो कैसी है। यहाँ पर अगर मैं आपको कुछ ऑडियो सुनाऊँ तो ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं आने वाला है। आपको हो सकता है कि वैसा फील ना आए जैसा कि मुझे यहाँ पर आ रहा है, क्योंकि रिकॉर्डिंग मेरा माइक्रोफोन कर रहा है और सुन आप रहे हैं आपके डिवाइस पर, आपके डिवाइस के स्पीकर पर।
Thank you for being here.
Thursday evening, a 19-year-old black teen was allegedly shot and killed.
We have to drive to the corporate vault. And they left.
Soul Catcher. That's the name.
ये जो AMBEO ऑप्शन है, अगर आपने इसे ऑफ रखा हुआ है तो आपको जैसे दूसरे soundbar में एक्सपीरियंस मिलता है वैसे ही मिलने वाला है, लेकिन ऑन रखने पर ये एक्चुअली आपको 7.1.4 home theater जैसा एक्सपीरियंस देने वाला है। काफ़ी अमेजिंग है। यहाँ पर मैं जो डेमो है वो आपको सुनाता हूँ। जो ऑडियो है वो स्पीकर से आ रहा है। अमेजिंग क्लैरिटी है। ये एक और डेमो है। एकदम थिएटर जैसा एक्सपीरियंस मैं महसूस कर पा रहा हूँ। तो ये एक बहुत ही बढ़िया स्पीकर है, अमेजिंग साउंड आउटपुट आपको देने वाला है और मिनिमल सेटअप के साथ में आता है। बहुत ही एडवांस्ड लेवल का भी है और ऑफ कोर्स ये प्रीमियम कैटेगरी का भी है। अगर आप ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आपको इसका जो प्राइसिंग है उसके बारे में जानकारी भी मिल जाएगी। देखते रहिए।